योगी मंत्रिमंडल में जगह पाने वाली संगीता बलवंत बिंद जी इस समय हमारे साथ में है। उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि अब जो समय उन्हें मिला है काम करने के लिए, उसमें कितना काम वो कर पाएँगी, क्या आगे के लिए उनके माइंड में प्लानिंग है। मैम, पहले तो बहुत बहुत बधाई हो आपको।
जी, आपके माध्यम से आपको और पूरे प्रदेशवासियों को बहुत बहुत धन्यवाद।
मैम, बहुत कम वक्त है चुनाव में और विभाग को समझने में ही समय लग जाता है जब किसी को मंत्री बनाया जाता है। आपको तो बहुत कम वक्त में विभाग भी है और आगे चुनाव की जिम्मेदारी।
देखिए, जो समय की आप बात कह रहे हैं, मैं कहना चाहूँगी कि यदि आप दृढ़ निश्चयी हैं, काम करने की भावना है, तो समय मायने नहीं रखता है। पूर्ववर्ती की सरकारों में आपने देखा कि 2017 से पहले केवल 12 मेडिकल कॉलेज थे पूरे प्रदेश में 70 साल के अंदर, लेकिन साढ़े चार साल के अंदर योगी सरकार ने 30 नए मेडिकल कॉलेज दिए, तो समय मायने नहीं रखता। एक दूसरा और उदाहरण दूँ कि इस साढ़े चार साल में ही योगी सरकार ने पाँच नए एक्सप्रेसवे दिए। तो काम करने की भावना है यदि आपके अंदर, दृढ़ इच्छा है आपके अंदर, तो समय मायने नहीं रखता। और हम लोग को भी जो समय मिला है, मैं प्रयास करूँगी कि कम समय में ही अच्छा परिणाम मैं प्रदेश के लिए दूँ।
जो अगर हम पूरे सात जो नए चेहरे हैं इनकी बात करें तो देखिए एक कहीं ना कहीं चाहे जातिगत समीकरण की जो बात कही जा रही है, बहुत ध्यान रखा गया है। ब्राह्मण चेहरा भी है, पिछड़ा वर्ग भी, दलित वर्ग भी, महिलाओं की भागीदारी की बात करें तो आप हैं। विपक्षी कह रहे हैं कि ये पूरा जो विस्तार किया गया है वो कहीं ना कहीं सिर्फ चुनाव के मद्देनजर है।
जो विपक्ष ये कह रहा है कि ये चुनाव के मद्देनज़र है, तो जैसा आपने भी कहा कि इसमें सभी वर्गों का समावेश है, ब्राह्मण भी है, ओबीसी भी है, अनुसूचित भी है, और हमारे देश के तो यशस्वी मुख्य प्रधानमंत्री जी पिछड़े समाज से आते हैं। हमारे उत्तर प्रदेश के जो उप मुख्यमंत्री हैं वो भी पिछड़े समाज से हैं। कहने का तात्पर्य कि भारतीय जनता पार्टी सर्व समाज के साथ साथ पिछड़े समाज की भी हितैषी है, दलित समाज की भी हितैषी है, महिलाओं की भी हितैषी है। और जो लोग यह कह रहे हैं कि यह विस्तार जातिगत आंकड़ा को रख के किया गया है, चुनावी चुनावी वार किया गया है इस मंत्रिमंडल के साथ, तो मैं उन विपक्षियों से कहना चाहूँगी कि वो केवल एक जाति की राजनीति करते थे, चाहे सपा हो या बसपा हो, किसी से छिपा नहीं है, वो केवल और केवल एक जाति की राजनीति करते थे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार सभी जाति सभी धर्म के को मिला के चल रही है, सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास के साथ कार्य कर रही है। तभी आप परिणाम देख सकते हैं कि कभी विपक्ष भड़काता था मुस्लिम समुदाय को कि भगवा के पास नहीं जाना है, भाजपा के साथ नहीं जाना है। तीन तलाक पर जो काम किया है भारतीय जनता पार्टी ने, महिलाओं, मुस्लिम महिलाओं के जिस दर्द को समझा है, उससे हमारा वह समाज भी, हमारे देश का वह धर्म भी भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ रहा है। निसंदेह भारतीय जनता पार्टी सभी वर्ग को लेकर चलती है।
कई कई बार विधायक बनने के बाद भी लोग मंत्री नहीं बन पाते हैं, आपको तो पहली बार आप विधायक बने और मंत्री बनने का भी अवसर मिला।
देखिए, सबसे पहले मैं अपने क्षेत्र की देवतुल्य नागरिकों को नमन करते हुए बधाई देती हूँ कि उन्होंने मुझे विधायक पद पे आसीन किया अपने मतों द्वारा। और उसके बाद मैं उत्तर प्रदेश सरकार के शीर्ष नेतृत्व को, आदरणीय माननीय मुख्यमंत्री श्री yogi adityanath जी को और संगठन को बधाई देती हूँ कि इस मंत्रिमंडल विस्तार में उन्होंने मुझे शामिल किया, मुझ पर भरोसा जताया और जो भरोसा पार्टी और संगठन ने मुझ पर जताया है उस पर खरी उतरने का पूरा प्रयास करूँगी।
एक आखिरी सवाल, 2022 की बार बार बात देखिए हो रही है, मंत्रिमंडल विस्तार भी ऐसे समय हुआ है जब चुनाव करीब है, जाहिर सी बात है बतौर विधायक बतौर मंत्री आपकी जिम्मेदारी और बढ़ जाती है नए पद के साथ।
देखिए, जो मुझे जिम्मेदारी मिली है, इन जिम्मेदारियों से भारतीय जनता का पार्टी का जो सिपाही है वो पीछे नहीं भा, भागता है, बल्कि चुनौती में वो और बेहतर काम करता है और हम सब मिलके एक अच्छा आकार देंगे उत्तर प्रदेश को बनाने के लिए। माननीय योगी जी, हमारे मुख्यमंत्री जी जो काम कर रहे हैं प्रदेश को सजाने संवारने का, उसमें हम सहभाग सहभागिता करेंगे। यह हमारे लिए सुअवसर होगा कि सत्रहवीं विधानसभा में मंत्रिमंडल के मंत्रिमंडल में मैं शामिल हुई और प्रदेश के नवनिर्माण का जो कार्य कर रहे हैं योगी जी, उसमें हम सहभागी बने। इसके लिए मैं अपने क्षेत्र के नागरिकों का और प्रदेश सरकार का, संगठन का हृदय से बधाई देती हूँ, धन्यवाद देती हूँ।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो संगीता जी ने कहा, जिस तरह से हमने सुना कि जो जिम्मेदारी दी है संगठन ने उनको, जो सरकार से जिम्मेदारी मिलेगी विभागीय, उन सभी के ऊपर खरा उतरने की कोशिश होगी। और आने वाले चुनाव के लिए भी उन्होंने विपक्षियों को दो टूक कहा कि वो चाहे जो कर ले, चाहे एकजुट हो जाए, लेकिन एक बार फिर से भाजपा ही बहुमत से आएगी। कैमरा सहयोगी राजू के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।